नमस्कार, आज फिर उपस्थित हुआ हूं saptahik rashifal लेके। दिनांक 22 अप्रैल 2024 से 28 अप्रैल 2024 तक, मतलब ये आने वाला हफ्ता किन चीज़ों में लाभ, किन चीज़ों में नुकसान, कहां सावधानी रखनी है, उन सभी चीज़ों के बारे में बताऊंगा एक एक करके। क्या उपाय कर सकते हैं अपनी चीज़ों को बनाने के लिए, या कोई समस्या है तो उसके लिए क्या उपाय करें। हर बार की तरह इस बार भी सबसे पहले इस हफ्ते में पड़ने वाले 30 त्योहारों पे बात करें। 23 तारीख को चैत्र पूर्णिमा व्रत है, जो लोग रखते हैं उनके लिए मैं बता दूं। हनुमान जयंती अगर कहा जाए उसी दिन है 23 तारीख को। 27 तारीख को विकट संकष्टी चतुर्थी है। चलिए कार्यक्रम को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि वालों के लिए। देखिए, मेष राशि वालों के लिए अगर कहा जाए, आपकी राशि से छठे भाव में चंद्रमा का गोचर केतु के साथ, ऐसे में कहा जाएगा कि कार, काम, धन इत्यादि चीजों के लिए सामान्य है। वहीं चंद्रमा और केतु की शुरुआती समय अगर कहें तो कहीं ना कहीं युति होना व्यक्ति को आकस्मिक रूप से जो है सफलता को ये इंगित करता है। किसी प्रकार से रुका हुआ धन, फंसा हुआ धन इस समय पे आपको मिलता हुआ दिख रहा है। नए सिरे से किसी को उधार लेन देन इत्यादि चीजें करना है तो उसमें सावधानी रखें। एक बात, वहीं विवाह से संबंधित, शादी से संबंधित चीजों के लिए समय अनुकूल है। अगर आप व्यवसायी हैं तो अपने कार्य क्षेत्र में इन्वेस्टमेंट इत्यादि चीजें कर सकते हैं। समय सामान्य। लास्ट के 2 दिन छोड़ दीजिएगा इस हफ्ते के, मतलब शनिवार और रविवार थोड़ा सावधानी रखिएगा। दूसरी बात, सरकारी नौकरी प्राइवेट नौकरी वालों की बात करें, सरकारी नौकरी वालों के लिए सामान्य, प्राइवेट नौकरी वालों के लिए भी मिला जुला सा समय रहेगा। वहीं विद्यार्थियों के लिए समय अनुकूल है। शिक्षा से संबंधित चीज़ों में आगे बढ़ने का, एडमिशन लेना है उसके लिए समय अच्छा है। और कहीं ना कहीं जिन लोगों के पास नौकरी नहीं है, नौकरी से संबंधित विकल्प आपको मिलते हुए दिख रहे हैं। ये समय कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों में सफलता का कहलाएगा। मेष राशि वालों के लिए नीले और काले कपड़े कोशिश करिए कोई शुभ काम के लिए निकले तो ना पहने, ज़्यादा अच्छा है। दूसरा काम, प्रतिदिन आपको जो है 3 बार हनुमान चालीसा का पाठ रोज करना है। वृषभ राशि, राशि से पंचम भाव में चंद्रमा का गोचर, ऐसे में कहा जाएगा कि चंद्रमा का पंचम में गोचर धन के दृष्टिकोण से बहुत अच्छा है। पूरा हफ्ता ही अच्छा कहलाएगा, उसमें कहीं कोई दो राय नहीं। काम के लिए, धन के लिए, संतान पक्ष के लिए, विवाह से संबंधित बातचीत करने के लिए, प्रेमी जुगलों को अगर विवाह में बदलना है तो ये समय अच्छा कहलाएगा। परिवार में बात करने के लिए बस समय और मूड देख लीजिएगा। वहीं व्यवसाय कार्यक्षेत्र से संबंधित चीज़ों में आकस्मिक रूप से बढ़ावे को दिखाता है। भाग्य पूर्ण रूप से साथ देगा और जो लोग जमीन, रियल एस्टेट से संबंधित चीज़ों में हैं उनके लिए विशेषकर समय कहलाएगा। लकड़ी के काम, फर्नीचर इत्यादि चीज़ों में उनके लिए विशेषकर समय कहलाएगा।
वहीं यात्राओं से संबंधित चीजों में लाभ है, लेकिन कोई भी जल्दबाजी में यात्रा ना करें तो ज़्यादा अच्छा है। धन के लिए, काम के लिए समय अच्छा है। वृषभ राशि वालों के लिए अगर कहा जाए तो 24 तारीख और 27 तारीख अच्छी है। सावधानी केवल एक दिन 22 तारीख को। लकी नंबर की बात करें, नंबर 7। उपायों में चीज़ों को और कैसे बढ़ा सकते हैं, मीठी रोटी गाय को जरूर खिलाइए और हनुमान नाष्टक का पाठ सुबह के समय रोज करें। मिथुन राशि वालों के लिए अगर बात करें, देखिए मिथुन राशि वालों के लिए देखा जाए आपकी राशि से चतुर्थ भाव में चंद्रमा का गोचर, ऐसे में कहा जाएगा कि बेवजह के वाद विवाद हो रहे हैं, बेवजह के घर परिवार में जो है कहीं ना कहीं तनाव और घर परिवार को कुछ ना कुछ समस्याएं या स्वास्थ्य की या अन्य बात को लेकर लगी हुई हैं। कोई भी जमीन, प्रॉपर्टी या कोई वाद विवाद है, कोई तनाव है, उन सभी चीज़ों के लिए बहुत अच्छा समय नहीं कहलाएगा। ये समय अगर कहा जाए तो घर परिवार का सहयोग उस हिसाब से नहीं मिलेगा और मन में पीड़ा, मन में दुख, कोई पुरानी बात आ सकती है सामने, जिसके कारण चिंताएं इस समय पे बढ़ सकती हैं। वही व्यवसाय से संबंधित, कार्यक्षेत्र से संबंधित चीज़ों की अगर मैं बात करूं तो व्यवस्थाएं आपकी चलती रहेंगी, लेकिन कोई भी काम जल्दबाजी मत करिए। नए कार्यों से संबंधित चीज़ों में सावधानी रखिए। पार्टनरशिप में कोई वाद विवाद था या कोई बातचीत करना चाह रहे हैं, उसके लिए समय अच्छा कहलाएगा। मिथुन राशि वालों के लिए 27 तारीख और 28 तारीख इस हफ्ते में अच्छी है। सावधानी विशेषकर 22 तारीख और 23 तारीख को रखनी है। लकी नंबर की बात करें, नंबर 3। भैरव जी का मंदिर में अगर बुधवार और शनिवार को शाम के समय देसी या शराब जो है अगर चढ़ाएं तो आपके लिए बेहतर है, रुके हुए काम आपके बनेंगे। कर्क राशि, राशि से तृतीय भाव में चंद्रमा का गोचर, ऐसे में कहा जाएगा तृतीय चंद्रमा धन के लिए, धन से संबंधित चीजों में उतार चढ़ाव को दिखाता है। बड़ी मेहनत करेंगे उसके बाद भी उस हिसाब से परिणाम नहीं मिलेगा। जहां पर भी आप काम करते हैं, नौकरी में बड़ी मेहनत की लोगों के साथ, आपकी मेहनत अगर कहा जाए लोगों ने उस हिसाब से जो है आपको सराहा नहीं। बहुत ज़्यादा उम्मीद मत करिएगा यश की। ये समय अगर कहा जाए तो मानसिक रूप से तनाव देगा और किसी स्थान के परिवर्तन या जगह या मकान या प्रॉपर्टी को लेके कहीं ना कहीं तनाव को भी दिखाता है। लेकिन एक चीज़ और मैं यहाँ कहूँगा, ये हो सकता है क्षणिक हो, ये कहीं ना कहीं लाभ में भी बदलता हुआ दिख रहा है। ठीक है, इस समय परेशान, आने वाले समय में लाभ। अपने शरीर स्वास्थ्य का ध्यान रखिए, खान पान का ध्यान रखिए। बीपी या हृदय रोग से संबंधित या कमर में दर्द से संबंधित शिकायत इस समय पे हो सकती है। वहीं नौकरी पेशा लोगों की बात करें, समान है, व्यवस्थाएं आपकी चलती रहेंगी। प्राइवेट नौकरी वालों की बात करें, ये समय उतार चढ़ाव का भरपूर मात्रा में। किसी प्रकार का नौकरी में बदलाव अच्छा नहीं कहलाएगा और नई नौकरी में आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो पूरी प्रयास करके जाइएगा, चीज़ें बनेंगी, बनते बनते कहीं ना कहीं जो है छूट सकती हैं, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा।
कर्क राशि वालों के लिए कोशिश करिए कि दुर्गा सप्तशती का पाठ प्रतिदिन करना शुरू कर दीजिए। एक बात। दूसरा काम जो है 22 तारीख और 23 तारीख आपके लिए अच्छी है। सावधानी जो है 25 और 26 को रखनी है। लकी नंबर की बात करें, नंबर एक, सिंह राशि। देखिए, सिंह राशि वालों के लिए अगर कहें तो आपकी राशि से द्वितीय भाव में चंद्रमा का गोचर, ऐसे में कहा जाएगा व्यय और खर्च बढ़ेंगे। एक बात। वाणी अगर कहा जाए संतुलित रखिएगा, वाणी के कारण आपकी बनती हुई चीजें बिगड़ेंगी। धन के लिए सामान्य है, यात्राओं से संबंधित चीजों में लाभ, मंदिर या कोई भी धार्मिक स्थान अगर कहा जाए आपके लिए ये समय अगर कहा जाए तो बेहद अच्छा है पूजा पाठ इत्यादि चीजों के लिए। वहीं पे जमीन मकान प्रॉपर्टी से संबंधित वाद विवाद को दिखाता है। कोई भी अगर व्यवस्था जाना चाह रहे हैं इस तरफ कि कोई जमीन खरीदना चाह रहे हैं, मकान खरीदना चाह रहे हैं, तो सावधानी रखें। और पीछे से कोई वाद विवाद चल रहा है तो ये समय बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। जिन लोगों का विवाह से संबंधित कोई डिवोर्स या कोई वाद विवाद चल रहा है उनके लिए भी समय अच्छा नहीं है, बहुत सावधानी रखें। कार्यक्षेत्र से संबंधित चीज़ों में मिला जुला सा समय है, व्यवस्थाएं आपकी चलती रहेंगी, धन का आवागमन बना रहेगा। भाई बहनों को लेके चिंताएं इस समय पे बढ़ेंगी, उनके शरीर स्वास्थ्य या कोई अन्य बात को लेके। विद्यार्थियों की बात करें, समय अच्छा है विद्या अध्ययन के लिए। प्रेमी जुगलों की बात करें, प्रेम इत्यादि चीज़ों में घर परिवार वाले हो सकता है इस समय पे माने जाएं। एक बात वहीं पे आपको जो है दूसरी चीज़, इस चीज़ का ध्यान रखना, कोई ऐसे कार्य मत करिए जिसे समाज गलत कहता हो। सिंह राशि वालों के लिए 23 तारीख और 24 तारीख अच्छी है। सावधानी जो है 27 और 28 को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर 9। उपाय करें, क्या करें कि चीज़ों को बढ़ा सकें। तीन बार ओम नमः शिवाय का, तीन माला ओम नमः शिवाय की करिए, उसके बाद तीन बार हनुमान चालीसा का पाठ करिए, फिर तीन माला ओम नमः शिवाय की कीजिए। कन्या राशि, राशि से आपकी राशि के ऊपर ही चंद्रमा का गोचर इस हफ्ते की शुरुआत में होगा। एक मन में डर, एक मन में वहम इस हफ्ते में बनेगा। निर्णय लेने के लिए दो कदम आगे बढ़ेंगे और तीन कदम पीछे हो जाएंगे। एक बार वहीं पे व्यवसाय या कार्य क्षेत्र से संबंधित आपकी व्यवस्थाएं चलती रहेंगी, धन का आवागमन बना रहेगा। लंबी यात्राओं से संबंधित चीजों में सावधानी रखें। ससुराल पक्ष से मतभेद इस समय पे हो सकता है। वहीं दूसरी तरफ से यह भी मैं कहूंगा कि ससुराल को खुश रखेंगे और कोई काम लेना चाह रहे हैं उसके लिए समय अच्छा है, उन सब चीजों के लिए समय बेहतर है। साहस अच्छा है, साहस अति साहसी मत बनिएगा। बाकी कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं। नए कार्यों की शुरुआत करना चाहते हैं तो वो भी ठीक है। अचानक से चीज़ें बढ़ती हुई दिख रही हैं, विवाह से संबंधित या विवाह की बातचीत करना चाह रहे हैं उन चीज़ों के लिए बेहतर है। प्रेम विवाह और प्रेम विवाह में भी इंटरकास्ट मैरिज, उसके लिए समय बिल्कुल भी अच्छा नहीं कहलाएगा। वहीं सरकारी नौकरी वालों की बात करें तो गुस्सा आपके कार्य क्षेत्र के लिए आपका नुकसानदायक है। गुस्से पे कंट्रोल करके चलिएगा। प्राइवेट नौकरी वालों के लिए समय सामान्य है।
कन्या राशि वालों के लिए 22 तारीख और 27 तारीख अच्छी है। सावधानी जो है 24 और 25 को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर दो। उपाय क्या करें कि हम चीज़ों को और बढ़ा सकें। कनक धारा स्त्रोत का पाठ रोज करिए और गणेश जी की थोड़ा सा आराधना कर लिया करिए। तुला राशि, राशि से द्वादश में चंद्रमा का गोचर, ऐसे में कहा जाएगा यात्राओं से संबंधित चीजों में सावधानी बरतें। भाई या मामा या नानी, मतलब नाना का पक्ष, नानी का पक्ष, उसमें कोई व्यक्ति पीड़ित हो सकता है, किसी का स्वास्थ्य ऊपर नीचे हो सकता है। खान पान का विशेष ध्यान रखिए, अपने भी आपको, अपने भी वाहन खरीदने और बेचने के लिए समय बिल्कुल भी अच्छा नहीं कहलाएगा। ठीक है, घर परिवार का फोर्स, घर परिवार का दबाव विद्यार्थियों के ऊपर ज्यादा रहेगा, बच्चों के ऊपर ज्यादा रहेगा, जिसके कारण अगर कहा जाए क्रोध और व्यक्ति कहीं ना कहीं भ्रमित होगा। पढ़ाई, पढ़ाई पे फोकस करके चलिएगा। विवाह शादी से संबंधित चीज़ों के लिए समय सामान्य है। धन की आवक व्यवसाय से संबंधित चीज़ों में सामान्य है, व्यवस्था आपकी चलती रहेंगी। कर्ज लेना और कर्ज देना दोनों ही खराब है। कहते नहीं कि आंखों पे पट्टी बंध गई, कर्ज में मैं जो है बेवजह का मैंने पैसा अपना फंसवा दिया। थोड़ा सा इस चीज़ पे कंट्रोल करके चलिएगा। तुला राशि वालों के लिए अगर कहा जाए 24 तारीख और 25 तारीख अच्छी है, सावधानी विशेषकर 22 तारीख और 27 तारीख को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर 6। उपाय क्या करें? हाँ, तुला राशि वाले उपाय क्या करें? सोमवार और शुक्रवार को, ठीक है, सोमवार और शुक्रवार को दूध और जल दोनों मिला के शिवलिंग के ऊपर चढ़ाइए और थोड़ा सा वहां जौ रख दीजिएगा। दूसरा काम आपको जो है घर से निकलते समय कुछ मीठा खा के ही निकला करिए। वृश्चिक राशि, राशि से लाभ भाव में चंद्रमा का गोचर, ऐसे में कहा जाएगा लाभस्थ चंद्रमा बड़े भाई बड़ी बहन को लेके कहीं ना कहीं कष्ट को दिखाता है, संतान से संबंधित चिंताओं को दिखाता है, संतान को लेके पीड़ा को दिखाता है। गर्भवती स्त्रियां अपने गर्भ का ध्यान रखें। ये समय अगर कहते हैं भूल जाना, अरे मैं इस समय भूल बहुत ज्यादा रहा हूं। कोई भी निर्णय लेना है तो साझेदार रखिए, कोई भी निर्णय लेना है जिसको आप अपना मानते हैं उससे बातचीत करके ही निर्णय लीजिए। वहीं यह भी कहा जाएगा यात्राओं से संबंधित चीजों के लिए समय बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। गवर्नमेंट सरकारी तंत्र से कहीं ना कहीं नुकसान है, कोई वाद विवाद मुकदमेबाजी अगर चल रही है तो सावधानी रखिएगा। वाहन गाड़ी आप चलाते हैं तो अपने कागज पत्रा जो है लेके चलिएगा। व्यवसाय इत्यादि चीज़ों के लिए सामान्यतः आपकी व्यवसाय चलती रहेंगी, कहीं कोई डरने वाली बात नहीं है। सरकारी नौकरी प्राइवेट नौकरी सामान्य। वृश्चिक राशि वालों के लिए उपाय की बात करें तो किसी भी जरूरी काम से निकलते समय कुछ मीठा खा लीजिए। विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ आपको प्रतिदिन करना है। डेट की अगर मैं बात करूं 22 तारीख और 27 तारीख इस हफ्ते की सबसे अच्छी डेट है। 24 और 25 अगर कहा जाए सावधानी रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर 3।
धनु राशि, राशि से दसम भाव में चंद्रमा का गोचर इस हफ्ते की शुरुआत में रहेगा। काम दाम धन इत्यादि चीजें सामान्य, व्यवस्थाएं चलती रहेंगी, घर परिवार की जिम्मेदारियां बढ़ेंगी। घर परिवार को समय ना दे, दे पाने के कारण कहीं ना कहीं आपस में तलखी हो सकती है। किसी भी प्रकार का स्थान का परिवर्तन करना चाह रहे हैं तो थोड़ा सा धैर्य से, तसल्ली से ही करिएगा। अगर आप मकान बदलना भी चाह रहे हैं, किराए के मकान से किराए के मकान में जा रहा, जाना चाह रहे हैं, तो भी बहुत देख दाख के किसी विद्वान आदमी से मुहूर्त निकलवा के फिर ही शिफ्ट करिएगा, उसके बाद ही शिफ्ट करिएगा। व्यवसाय या कार्यक्षेत्र से संबंधित निर्णय सही लीजिए। किसी प्रकार का कोई हस्ताक्षर है, कोई लिखा पढ़ी है, उसमें सावधानी बरतिए। ये समय लिखा पढ़ी, हस्ताक्षर इत्यादि चीज़ों के लिए अच्छा नहीं है। सरकारी नौकरी, प्राइवेट नौकरी सामान्य है। धनु राशि वालों के लिए 22 तारीख और 24 तारीख अच्छी है। सावधानी 27 और 28। लकी नंबर की बात करें नंबर 1। उपाय क्या करें? मंगलवार, शनिवार सुंदरकांड का पाठ अगर लाल रंग का पुष्प है हाथ में, उसके साथ करते हैं तो उसका परिणाम आपको ज़्यादा मिलेगा। मकर राशि, राशि से भाग्य भाव में चंद्रमा का गोचर धन के लिए अच्छा है, काम के लिए अच्छा है, व्यवस्थाएं बढ़ने के लिए अच्छा है। किसी प्रकार की कोई रुकावट चल रही थी कार्य क्षेत्र में, उसके लिए अच्छा है। रुके हुए काम, फंसे हुए काम इस समय पे आपके बनेंगे। कहीं आपका कर्ज लेन देन इत्यादि चीजों में पड़ना है या कहीं फंसा हुआ तो उस हो सकता है स्वतः मिल जाए, नहीं तो थोड़ा सा प्रयास कर लीजिएगा, कहीं ना कहीं आपकी व्यवस्था हो जाएगी। लोगों का सहयोग मिलेगा, कोई पुराना मित्र आपको इस समय पे मिल सकता है। विपरीत लिंगियों से कहीं ना कहीं लाभ को दिखाता है। घूमना फिरना, इससे संबंधित प्लानिंग या घूमने फिरने, ये समय अगर कहा जाए इन सब चीज़ों पे दिमाग आपका ज़्यादा जाएगा। वहीं सरकारी नौकरी वालों के लिए भी यात्राएं बहुत हैं। कोई यात्राएं लंबी हो सकती है, कोई प्लानिंग हो सकती है, मतलब कि नौकरी से संबंधित यात्रा। प्राइवेट नौकरी वालों के लिए अगर कहा जाए मेहनत करते रहेंगे, परिणाम मिलता रहेगा। मकर राशि वालों के लिए सबसे पहले उपाय की बात कर लेते हैं। कनक धारा स्रोत का पाठ आपको प्रतिदिन करना है। कनक धारा स्रोत का पाठ। लकी नंबर की बात करें 24 तारीख और 27 तारीख। सावधानी जो है केवल एक दिन 22 तारीख को रखनी है। और लकी नंबर अगर कहा जाए 9, लकी नंबर 9। कुंभ राशि, राशि से अष्टम भाव में चंद्रमा का गोचर, बदनामी, कोई भी काम करिए देख दाख के करिए। धन का व्यय, खर्च बाद में सोचना, किसी प्रकार का जुआ सट्टा इत्यादि चीजों मत पर पड़िए। ये समय अगर कहा जाए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। निवेश इत्यादि चीजों में परहेज करिए। अगर आप व्यवसायी हैं तो व्यवस्थाएं आपकी चलती रहेंगी। क्रोध इस समय पे बढ़ेगा। कुछ ऐसे लोग कहते नहीं कि बेवजह का जो है वाद विवाद या बेवजह का जो है ये नाटक कर रहा है, जिसके कारण जो है मन खट्टा हो रहा है। धन के लिए, काम के लिए अच्छा है, व्यवस्थाएं चलती रहेंगी। एक चीज का ध्यान रखिएगा, विपरीत लिंगियों से इसमें कहीं ना कहीं नुकसान है, सावधानी बरतिएगा।
कुंभ राशि वालों के लिए 27 तारीख और 28 तारीख अच्छी है, सावधानी 22 और 23 को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर 7। उपाय क्या करें जिससे चीजें बढ़ें? मंगल शनिवार सुंदरकांड का पाठ जरूर करिए। <clears throat> मीन राशि, राशि से सप्तम भाव में चंद्रमा का गोचर केतु के साथ। ऐसे में कहा जाएगा सप्तमस्थ चंद्रमा व्यापार में सावधानी माँगता है। कोई नया काम शुरू इत्यादि चीजें मत करिए, या करते हैं तो सावधान होकर करिए। पूरी मार्केट की स्थिति देख लीजिए, उसके बाद आगे बढ़िए। विवाह या वैवाहिक जीवन से संबंधित चीजों में ये तनाव बढ़ाता है। वही कहते नहीं है कि जो है कि जिसे मैं अपना मान रहा, मांग रहा था वही मुझको कहीं ना कहीं धोखा दिया। करीबियों से नुकसान को दिखाता है ये समय अगर कहा जाए। वाहन खरीदना बेचने के लिए समय अनुकूल नहीं है। कर्ज लेना और कर्ज देना दोनों में ही अगर कहें तो उतार चढ़ाव है। नौकरी पेशा लोगों की अगर मैं बात करूं, समय का अनुपालन करिए। बहुत ज़्यादा किसी से जो है प्रेम नहीं और बहुत ज़्यादा किसी से बैर नहीं। जहां पर भी आप काम करते हैं न्यूट्रल रह के चलेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। मीन राशि वालों के लिए 22 तारीख और 23 तारीख अच्छी है, सावधानी 24 और 25 को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर 3। उपाय क्या करें? दुर्गा सप्तशती का पाठ प्रतिदिन करिए, इससे काफ़ी आपको लाभ मिलेगा। इस तरीके से मेष से लेकर मीन तक सभी राशियों के बारे में मैंने बताया। अगले हफ्ते फिर आप सभी से मुलाकात होगी। अभी के लिए बस इतना ही। नमस्कार।